हेलो फ्रेंड, मैं Akash, welcome to Plant Caregiver. काफ़ी दिनों बाद कल मैंने नर्सरी विज़िट किया था। वैसे मुझे अब शहर जाना नहीं होता है तो मैं नर्सरी ज़्यादा विज़िट नहीं कर पाता हूँ, लेकिन कल मैं एक शादी से लौट रहा था तो रास्ते में ही एक नर्सरी पड़ी थी। मुझे प्लांट लेने, प्लांट को रखने के लिए कोई भी स्पेस नहीं था, फिर भी मैंने कुछ प्लांट परचेज़ कर लिए थे और मेरी पसंद के प्लांट वहाँ पर थे भी नहीं। विंटर फ्लावरिंग प्लांट थे और विंटर फ्लावरिंग प्लांट का सीज़न ख़त्म होने वाला है, इसीलिए मैंने थोड़ी सी ही शॉपिंग की है, वही आज मैं इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ। तो ये एक सेरेमिक का पॉट मैंने परचेज़ किया है, छोटा सा पॉट है और इसे मैंने फिफ्टी रुपीज़ में परचेज़ किया है। सिक्सटी रुपीज़ वो बता रहे थे और फिफ्टी रुपीज़ में उन्होंने इसे दिया है। और इन छोटे से बुद्धा जी को भी मैंने अपने गार्डन में ऐड किया है। ये मैंने ट्वेंटी रुपीज़ में परचेज़ किए हैं। ट्री गार्डन अगर आप बनाना चाहते हैं तो आप भी इन्हें परचेज़ कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ रेन लिली के बल्ब भी मुझे फ्री में ही मिल गए हैं। तो ये येलो कलर के हो सकते हैं, मुझे लगता है कि ये येलो कलर के ही हैं। आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि ये किस कलर के हैं, अगर आपको इनकी पत्तियों से पता चल रहा है। वैसे ये पिंक कलर के नहीं हैं, हो सकता है कि ये वाइट कलर के हों। वाइट कलर के मेरे पास पहले से हैं, पिंक कलर भी है, येलो ही कलर नहीं है, तो मुझे लग रहा है कि ये येलो कलर होगा। तो देखते हैं ये येलो कलर निकलेगा या नहीं, फ्लावरिंग होगी तभी इसका कलर पता चल पाएगा। और ये चाइनीज़ मनी प्लांट, इसे कॉइन प्लांट और, और भी काफ़ी नामों से जाना जाता है। देख सकते हैं छोटे से पॉली बैग में लगा हुआ है। इसका प्राइस उन्होंने फिफ्टी रुपीज़ बताया था। प्लांट का प्राइस मुझे काफ़ी ज़्यादा लगा था, लेकिन फिर भी ये प्लांट कहीं पर मिल नहीं रहा था, तो मैंने काफ़ी कम कराया और थर्टी रुपीज़ में बाद में उन्होंने मुझे ये प्लांट दे दिया था। तो थर्टी रुपीज़ अच्छा है क्योंकि ये हार्डी होता है, तेज़ी से डिवाइड होने वाला होता है। इसके अलावा ये बेबी टीयर्स, इसका प्राइस भी उन्होंने फिफ्टी रुपीज़ ही बताया था। इस तरह के पॉली बैग में लगा हुआ है। प्लांट की कंडीशन वहाँ पर इससे भी अच्छी थी, लेकिन मेरे पास स्पेस ही नहीं था प्लांट को रखने के लिए, इसलिए मैंने सबसे जो छोटा प्लांट था वो ही मैंने परचेज़ किया है और इसे मैंने थर्टी रुपीज़ में ही परचेज़ किया है। तो इस तरह के दो प्लांट मैंने परचेज़ किए हैं। मेरे पास स्पेस नहीं था इसलिए मैंने इतने ही प्लांट परचेज़ किए हैं और मेरी पसंद के वहाँ पर प्लांट थे भी नहीं। मैं बेबी सनरोज़ और फिशबोन कैक्टस इस तरह के प्लांट मैं वहाँ पर परचेज़ करने गया था, लेकिन वहाँ पर ये थे नहीं। और ये प्लांट मैंने आलमबाग की रोड साइड नर्सरी से परचेज़ किया है। अगर आप इन्हें लेना चाहते हैं तो आप वहाँ पर विज़िट करके ये प्लांट परचेज़ कर सकते हैं। और बेबी सनरोज़ का प्लांट मुझे कहाँ पर मिलेगा, लखनऊ में किस नर्सरी में मिलेगा, अगर आपको पता हो तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा।
इसके अलावा fish bone cactus, Christmas cactus, string of banana या फिर कहें हैंगिंग बास्केट का कलेक्शन किस नर्सरी में अच्छा देखने को मिलेगा और प्राइस रीज़नेबल प्राइस पर कहाँ पर मिल जाएँगे, अगर आपको पता हो तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं काफ़ी दिनों से एक अच्छी नर्सरी विज़िट करने की सोच रहा हूँ क्योंकि अब मुझे लगता है कि नर्सरी में प्लांट काफ़ी महंगे हो हो गए हैं और नर्सरी में प्लांट का कलेक्शन भी उतना अच्छा देखने को नहीं मिलता है। इंडोर प्लांट तो हमें नर्सरी में बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं, लेकिन हैंगिंग बास्केट प्लांट हमें नहीं देखने को मिलते हैं। कॉमन हैंगिंग बास्केट प्लांट जैसे कि पर्सलिन हो गया, पोर्चुलाका हो गया, इसके अलावा अजवाइन प्लांट हो गया, स्वीट पोटैटो वाइन हो गया, टर्टल वाइन, टेंगल हार्ट और creeping Charlie, baby tears, purple heart, Rio, Vidalia, इस तरह के जो कॉमन हैंगिंग बास्केट प्लांट हैं वो तो हमें नर्सरी में बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं। ये सभी प्लांट रोड साइड नर्सरी में, खासकर अगर आप लखनऊ में रहते हैं तो आलमबाग की रोड साइड नर्सरी में बहुत ही आसानी से थर्टी से फोर्टी रुपीज़ में या फिर कहें ट्वेंटी से फोर्टी रुपीज़ में आसानी से मिल जाते हैं। लेकिन एक बेबी सन रोज़ है जिसे मैं लंबे समय से ढूंढ रहा हूँ। Baby sun rose, Christmas cactus और फ़िश बोन कैक्टस, ये तीन प्लांट मैं लंबे समय से ढूंढ रहा हूँ। तो ये था मेरा आज का वीडियो। आई होप कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और नर्सरी का एड्रेस अगर आपको पता हो तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।